हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का कोहली क्लासेज में। तो आज हम लोग देखेंगे क्लास सेवन का इतिहास, जो हमारा अतीत, ये न्यू बुक है NCERT का। तो हम लोग ने देखना शुरू किया था दृष्टि पब्लिकेशन का NCERT सीरीज, जिसमें हम लोग ने पिछले क्लास में लगभग नाइन क्लास में कंप्लीट कर लिए थे। ओल्ड और New NCERT जो है उससे संबंधित जो एमसीक्यू बन सकता था और जो इस बुक में दिया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं, और अगर आप लोग नहीं देखें तो उसे भी देख लीजिएगा। तो आज हम लोग देखेंगे चैप्टर फर्स्ट है, हजारों वर्षों के दौरान हुए परिवर्तनों की पड़ताल। तो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, मध्यकाल में विदेशी शब्द प्रयुक्त होता था। तो जो मध्यकाल मध्यकाल था उसमें जो विदेशी शब्द प्रयुक्त हुआ करता था, गांव में आने वाला कोई भी व्यक्ति जो अनजान हो उसके लिए उपयुक्त हुआ करता था। तो इसका जो हो जाएगा कथन जो फर्स्ट है वो सही दिया गया है, तो केवल फर्स्ट हो गया। इसका व्याख्या भी देख लेते हैं साथ साथ। मध्यकाल में किसी गांव में आने वाला कोई भी अनजान व्यक्ति जो उस समाज या संस्कृति का अंग ना हो विदेशी कहलाता था। ऐसे व्यक्ति को हिंदी में परदेसी एवं फारसी में अजनबी कहा जाता है। किंतु एक ही गांव के रहने वाले दो किसान अलग-अलग धर्म या जाति से जुड़े होने पर भी एक दूसरे के लिए विदेशी नहीं थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। आ, मिलान करना है, एक मिनट। हाँ हाँ, मध्यकाल में समाज के अंदर एक नए वर्ग का विकास हुआ, राजपूत। निम्नलिखित में कौन-कौन से समूह या अर्थात वर्ग इसमें शामिल थे? अर्थात जो राजपूत जो वर्ग बना वो इसमें से कौन-कौन से शामिल थे इस समूह में? सामंत, सेनापति और सैनिक, तो ये तीनों शामिल थे। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। देखते हैं व्याख्या। अब मध्यकाल में जिन समुदाय का महत्व बढ़ा उनमें राजपूत प्रमुख थे, जो कि राजपूत अर्थात राजा का पुत्र से निकला है। आठवीं से चौदहवीं सदी के बीच यह नाम आमतौर पर योद्धाओं के उस समूह के लिए प्रयुक्त होता था जो क्षत्रिय वर्ण होने का दावा करते थे। राजपूत शब्द के अंतर्गत केवल राजा और सामंत वर्ग ही नहीं बल्कि सेनापति और सैनिक भी आते थे, जो पूरे उपमहाद्वीप में अलग-अलग शासकों की सेनाओं में सेवारत थे। क्वेश्चन नंबर तीन देखेंगे। मध्यकाल में राहट का प्रयोग, राहट शब्द है, का प्रयोग किस कार्य के लिए किया जाता था, किस काम के लिए किया जाता था? तो ये किया जाता था सिंचाई के लिए, जैसा कि दिया गया इसका आंसर देखिए। मध्यकाल में राहट का प्रयोग सिंचाई के लिए किया जाता था। क्वेश्चन नंबर चार, चलिए क्वेश्चन नंबर चार देखेंगे। मिनहाज अ सिराज ने जब पहली बार हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग किया तो उसका आशय अविभाजित भारत में स्थित स्थित क्षेत्र से था। तो अविभाजित भारत में स्थित क्षेत्रों से था। दूसरा कथन कह रहा, बाबर ने हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग इस उपमहाद्वीप के भूभाग, पशु पक्षियों पक्षियों और यहाँ के निवासियों की संस्कृति का वर्णन करने के लिए किया। तो उपयुक्त में से कौन सा कथन सत्य दिया गया है? तो केवल दो, इसका हो जाएगा आंसर बी। चलिए व्याख्या देख लेते हैं। तेरहवीं सदी में जब फारसी इतिहासकार मिनहाज अस-सिराज ने हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग किया था तो उसका आशय पंजाब, हरियाणा और गंगा यमुना के बीच स्थित इलाका से था। उसने इस शब्द का राजनीतिक अर्थ में उन इलाकों के लिए इस्तेमाल किया था जो दिल्ली सल्तनत के अधिकार क्षेत्र में आते थे। चलिए आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर पाँच देखेंगे। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नस्त नस्तलिक लिपि नस्तलिक लिपि दाईं से बाईं ओर लिखी जाती थी। जो नस्तलिक लिपि थी वो किधर से? दाईं, अर्थात इधर से, दाईं से बाईं ओर लिखी जाती थी। जबकि शिकस्त लिपि जो थी, शिकस्त लिपि वो बाईं से दाईं अर्थात इधर से इधर जाया करती लिखी जाती थी। दूसरा, फारसी अरबी के जानकारों के लिए नस्तलिक लिपि को पढ़ना आसान नहीं था। तो दिया गया आसान नहीं था, तो ये इसमें ये जो कथन है ये दूसरा गलत दिया गया है। इसमें सत्य कथन पूछा गया तो केवल फर्स्ट जो है वो पहला अर्थात वो सही कथन दिया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए इसका देख लेते हैं, व्याख्या भी देख लेते हैं। नस्तलिक लिपि बाईं ओर अर्थात बाईं ओर जो लिखी जाती थी, वर्ण जोड़कर धारा प्रवाह रूप से लिखे जाते हैं। फारसी अरबी के जानकारों के लिए इस लिपि को पढ़ना आसान होता है। सिक्स लिपि शिकस्त लिपि जो है वो दाईं ओर लिखी दाईं की ओर लिखी जाती थी, अधिक संक्षिप्त और सघन और कठिन है। तो चलिए, तो कंप्लीट हो गया हमारा जो चैप्टर फर्स्ट था क्लास सेवन का, हमारा अतीत भाग दो का। अब हम लोग देखेंगे चैप्टर नंबर दो, नए राज और उनके राज, चैप्टर का नाम है। चलिए क्वेश्चन फर्स्ट देखेंगे। दक्कन के राष्ट्रकूट किनके सामंत थे? तो जो दक्कन का जो राष्ट्रकूट था वो किसका सामंत था? तो ये था कर्नाटक के चालुक्य का ये सामंत कहलाया। चलिए इसका देख लेते हैं व्याख्या।
दक्कन के राष्ट्रकूट कर्नाटक के चालुक्यों के सामंत थे। आठवीं सदी के मध्य में एक राष्ट्रकूट प्रधान दंती दुर्ग ने अपने चा, चालुक्य स्वामी की अधीनता से इनकार कर दिया। तो आठवीं सदी के मध्य में एक राष्ट्रकूट प्रधान था कौन? दंती दुर्ग ने अपने चालुक्य स्वामी की अधीनता से इनकार कर दिया था। उसके अंदर जब था बोला अब हम आज़ाद हो गए हैं, अब उसके अंदर अधीन नहीं रहेंगे। उसे हराया और हरिनय गर्भ नामक एक अनुष्ठान भी किया। कौन? दंती दुर्ग ने किया। तो ये जो हो गया आपका कौन? दक्कन का जो राष्ट्रकूट था वो किसके सामान था? कर्नाटक के चालुक्य का। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन दो देखेंगे। चोल काल में बेट्टी शब्द के लिए किस आ, बेट्टी शब्द किस लिए उपयुक्त होता था? जो वेट्टी शब्द था वो किसके लिए यूज होता था? ये हुआ करता था कर, एक टैक्स था जो जबरन श्रम के रूप में लिया जाता था। कौन सा शब्द? चोल काल में वेट्टी नाम का जो शब्द है, देख लीजिए, यह सर्वाधिक उल्लेखित एक टैक्स था, कर था। क्वेश्चन नंबर तीन देखेंगे। एलोरा एलोरा की गुफा पंद्रह की, तो एलोरा की गुफा नंबर जो पंद्रह है कि भित्ति चित्र जिसमें भगवान विष्णु को नरसिंह अवतार में दिखाया गया है, किस काल की कृति है? तो ये राष्ट्रकूट काल की कृति है। तीन का हो जाएगा ये, देखते हैं इसका व्याख्या भी। एलोरा की गुफाओं या मंदिरों का निर्माण राष्ट्रकूट वंश के शासकों के द्वारा किया गया था, अर्थात जो था, जो कि वर्तमान महाराष्ट्र के औरंगाबाद में स्थित है। ये गुफाएं अपने निर्माण काल की धार्मिक सौहार्द को दर्शाती है। क्वेश्चन नंबर चार देखेंगे। कल्हण की रचना के द्वारा हमें किस क्षेत्र के राजाओं का इतिहास का पता चलता है? तो जो कल्हण के द्वारा जो लिखा गया था रजत राजतरंगिणी, वो किस आ, किसके बारे में दिखाया गया जिस, तो इसमें जो जो राजा की बात किया गया वो कश्मीर के राजाओं के बारे में चर्चा किया गया। इसमें कल्हण का एक रचना है, देखते हैं। राजतरंगिणी, कल्हण द्वारा रचित राजतरंगिणी एक बृहत संस्कृत महाकाव्य है जिसमें कश्मीर पर शासन करने वाले राजाओं का इतिहास दर्ज है। कल्हण ने अपना वृत्तांत लिखने के लिए शिलालेखों, दस्तावेजों, प्रत्यक्षदर्शियों के वर्णन और पहले के इतिहास समेत सभी तरह के स्रोतों का इस्तेमाल किया है। बारहवीं सदी का इतिहास जानने का यह एक बहुत महत्वपूर्ण एक स्रोत है। क्वेश्चन नंबर पाँच देखेंगे।
गुर्जर प्रतिहार, राष्ट्रकूट एवं पाल वंश के शासकों के बीच चली लंबी लड़ाई की चर्चा प्रायः त्रिपक्षीय संघर्ष के रूप में जानी जाती है। सदियों तक चली इस लड़ाई का क्या कारण था? तो इसका जो कारण था मेन वो था कन्नौज पर नियंत्रण करने को लेकर। और क्यों था तो देखते हैं। तो देखिए, तीनों राजवंश कन्नौज पर नियंत्रण के लिए सदियों तक लड़ता रहा एक दूसरे से, क्योंकि कन्नौज गंगा के उपजाऊ एवं साधन संपन्न क्षेत्र था तथा कन्नौज की स्थिति सामरिक रूप से काफ़ी महत्वपूर्ण थी, इसलिए वो लोग आपस में इसे कब्जा, इस पर कब्जा करने के लिए वो लोग लड़ा करता था। क्वेश्चन नंबर छः देखेंगे। अफगानिस्तान के गजनी प्रांत के सुल्तान, अफगानिस्तान के गजनी प्रांत के सुल्तान महमूद गजनी अपनी भारत विजय के दौरान जीते हुए जीते हुए लोगों एवं प्रांतों के बारे में जानना चाहता था। इस काम के लिए वह किस विद्वान को अपने साथ लाया था? तो किसको लाया था ये देखते हैं। ये लाया था अल बरूनी को। ऑप्शन हो जाएगा इसका बी। चलिए व्याख्या देख लेते हैं, ऑप्शन क्या हो जाएगा बी। सुल्तान महमूद अपने द्वारा जीते गए लोगों व प्रांतों के बारे में में भी कई बात जानना चाहता था और उसने अल बरूनी नामक एक विद्वान को इस उपमहाद्वीप का लेखा जोखा लिखने का काम सौंपा। अरबी भाषा में लिखी गई उसकी कृति है पुस्तक, किसकी लिखी गई? अल बरूनी की द्वारा लिखा गया अरबी भाषा में किताब अल हिंद आज भी इतिहासकारों के लिए महत्वपूर्ण स्रोत है। क्वेश्चन सात देखते हैं। चोल किसके सामंत थे? तो चोल, जो चोल था वो किसके सामंत था? ये पल्लवों का था। जबकि राष्ट्रकूट किसका सामंत था? च, इसका चालुक्यों का था। व्याख्या देखेंगे। चोल पल्लवों के सामंत थे। चोल वंश के शासक राजेंद्र प्रथम ने गंगा घाटी, श्रीलंका तथा दक्षिण पूर्व एशिया के देशों तक अपने साम्राज्य के विस्तार एवं सुरक्षा के लिए एक विशाल नौसेना का निर्माण किया था तथा बंगाल की खाड़ी को चोल झील के रूप में परिवर्तित कर दिया था। क्वेश्चन नंबर आठ देखेंगे। तंजावुर के बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किस चोल शासक के द्वारा किया गया था? तो ये किया गया था राज राज के द्वारा किया गया है बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण। तमिलनाडु के पूर्वी तट पर कावेरी नदी के उपजाऊ डेल्टा क्षेत्र के तंजौर नामक शहर पर बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण चोल शासक राजा राज ने करवाया था। यह मंदिर भारतीय वास्तुकला एवं शिल्पकला का अद्भुत उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर नाइन, गंगई कोंड चोलपुरम की स्थापना निम्न में से किस चोल शासक के द्वारा किया गया? गंगई कोंड चोलपुरम की स्थापना किसके द्वारा किया गया? ये किया गया राजेंद्र प्रथम के द्वारा, ऑप्शन बी। गंगई कोंड चोलपुरम चोल वंश के प्रतापी राजा राजेंद्र प्रथम की राजधानी थी। जब उसकी सेना ने कलिंग पार करते हुए दक्षिण कौशल, बंगाल और मगध होते हुए गंगा तक के क्षेत्र को विजित कर लिया था, जीत लिया, तब उन विजय के उपलक्ष्य में उसने गंगे कौंड की गंगे कौंड की उपाधि धारण की। कौन सा गंगे कौंड की उपाधि धारण किया किसने? राजा राजेंद्र प्रथम ने की। और गंगई कोंड चोलपुरम अर्थात गंगा विजयी चोल का नगर की स्थापना किया। क्वेश्चन नंबर दस देखेंगे। निम्न निम्न कथनों पर विचार कीजिए। व्यापारियों के संघ को चोल काल में नगरम कहते थे तथा ये शहर के अंदर प्रशासनिक कार्य भी करते थे। दूसरा, चोल काल के स्थानीय स्वशासन की जानकारी उत्तर मेरूर अभिलेख से प्राप्त होती है। तो चोल काल के स्थानीय स्वशासन की जानकारी उत्तर मेरूर अभिलेख से प्राप्त होती है। तो इसमें से कौन सा कथन सही दिया गया उपयुक्त में से? तो उपयुक्त में से दोनों कथन सही दिया गया, ऑप्शन सी हो जाएगा। देखते हैं इसका व्याख्या। चोल काल से संबंधित स्थानीय स्वशासन की जानकारी हमें परांतक प्रथम के उत्तर मेरूर अभिलेख से प्राप्त होती है। तो उत्तर मेरूर अभिलेख किसका है? परांतक प्रथम का, जो कि तमिलनाडु में अवस्थित है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखेंगे। चोलकालीन निम्नलिखित विशेषताओं पर विचार कीजिए। पहला, चोलकालीन मंदिर आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन के केंद्र थे। मंदिर के साथ जुड़े शिल्पों में सबसे विशिष्ट तथा कांस्य प्रतिमा बनाने का काम था। तो मंदिर के साथ जुड़े शिल्पों में सबसे विशिष्ट था, विशिष्ट क्या था? कांस्य प्रतिमाएं बनाने का काम। दो कांस्य का जो प्रतिमाएं बना करता था, मूर्तियां। और चोल कांस्य प्रतिमा संसार के सबसे उत्कृष्ट प्रतिमाओं में गिनी जाती है। जो चोल का जो कांस्य प्रतिमा था, मूर्ति था, वो उसका मतलब जो संसार में सबसे उत्कृष्ट माना जाता था, काफ़ी अच्छा माना जाता था। उपयुक्त में से कौन सा कथन सत्य है? तो उपर्युक्त में से जो है ये तीनों कथन सही दिया गया है। डी हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तीनों कथन सही है। शिव के तांडव स्वरूप को दर्शाने वाली महान नटराज की मूर्ति चोल काल की कांस्य प्रतिमाओं की उत्कृष्टता का प्रदर्शित करती है। तो ये जो नटराज है किससे संबंधित है? चोल वंश मतलब अर्थात चोल काल का ही ये बनाया गया मूर्ति है। क्वेश्चन नंबर बारह देखेंगे।
चोल काल के संबंध में सब आ, चोल काल के संबंध में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। चोल काल में किसानों की बस्ती को उड़ कहा जाता था। चोल काल में किसानों की बस्तियों को क्या कहा जाता था? उड़ कहा जाता था, जो कि सिंचित खेती के कारण बहुत समृद्ध हो गई थी। गांव के समूह को नाडु कहा जाता था तथा नाडु न्याय करने और कर वसूलने जैसे प्रशासकीय कार्य करते थे। तो प्रयुक्त में से कौन सा कथन सत्य है? तो प्रयुक्त में से दोनों कथन सही दिया गया, तो ऑप्शन हो जाएगा आपका सी हो जाएगा। चोल काल के संबंध में उपर्युक्त दोनों कथन सत्य है। चोल काल में किसानों की बस्तियों को उड़ कहा जाता था, जो कि सिंचित खेती के कारण बहुत समृद्ध हो गई थी तथा इस काल में गांव के समूह को नाडु कहा जाता था तथा नाडु न्याय करने और कर वसूलने जैसे प्रशासकीय कार्य भी किया करता था। क्वेश्चन नंबर थर्टीन मिलान करने वाला देखते हैं। इधर भूमि का प्रकार दिया गया है इस तरफ और इधर उसकी क्या विशेषता थी। तो देखिए बेल्लान बगई, बेल्लान बगई तो साउथ का नाम थोड़ा अजीब अजीब भी होता है, उच्चारण करने में भी थोड़ा दिक्कत आता है। तो बेल्लान बगई ये गैर ब्राह्मण किसान स्वामी की भूमि, गैर ब्राह्मण किसान स्वामी की भूमि, मतलब ये ब्राह्मण का ये भूमि नहीं, गैर ब्राह्मण किसान उसका स्वामी हुआ करता था। ब्रह्मदेव अर्थात ब्राह्मणों को उपहार में दी गई भूमि। शाला भोग, शाला भोग किसे क्या जाता था? ये सब किससे संबंधित है? देखिए ये आपका निम्नलिखित में कौन सा युग सही सुमिलित नहीं दिया गया है, इसमें पूछा नहीं दिया गया। तो देखिए पहला सही है आपका ब्रह्मदेव, ब्राह्मणों को उपहार में दी गई भूमि, ये भी सही दिया गया। तीसरा शाला भोग विद्यालय के रख रखाव के लिए दिया गया भूमि था, ये ये भी सही है। चौथा पल्ली चंदम, ये क्या था? मंदिर को उपहार में दी गई भूमि नहीं, ये आपका गलत हो गया। जो पल्ली चंदम जो था ये जैन संस्थाओं को दान में दी गई भूमि थी। पल्ली चंदम ये नीचे आ जाएगा, इसके साथ मिल हो जाएगा, अर्थात ये हो गया आपका गलत। और तिरु तिरुनम टुकन्नी, तिरुनम टुकन्नी ये क्या था? ये मंदिर को उपहार में दी गई भूमि थी। तो आपका जो ये आपका चौथा ये पांचवा जो है ये गलत दिया गया है, बाकी पहला दूसरा और तीसरा ये सही मिलान दिया गया है। तो ऑप्शन हो जाएगा डी, ये गलत दिया गया है। इसका व्याख्या देख लेते हैं, व्याख्या। तो युग्म चार और तथा पांच सुमिलित नहीं, क्योंकि पलिचंदम जैन संस्था को दान दी गई भूमि को कहते थे तथा देवदान तिरुनम तिरुनम टुकन्नी मंदिरों को उपहार में दी गई भूमि को कहते थे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखेंगे।
निम्न में से किस राजवंश ने धनी भूस्वामियों को मुवेंद वेलन और अर ई आर जैसे उपाधि प्रदान की? तो निम्न में से किस राजवंश ने धनी भूस्वामियों को मुवेंद वेलन और अर ई आर जैसे उपाधि प्रदान की थी? ये किसके द्वारा किया गया था? ये चोल के द्वारा किया गया था, ये उपाधि दिया गया था। देखते हैं व्याख्या। वेल्लाल जाति के धनी किसानों को, वेल्लाल जाति के धनी किसानों को चोल राजाओं ने सम्मान के रूप में मुवेंद वेलन, मुवेंद वेलन और अर ई आर अर्थात प्रधान जैसी उपाधियां दी और उन्हें केंद्र में महत्वपूर्ण रा, राजकीय पद सौंपे। एक, एक महत्वपूर्ण पद भी लोग को दिया करता था वेल्लाल जाति के धनी किसानों को। तो जो आज था हमारा ये कंप्लीट हो गया। आज कोशिश करते हैं हम लोग एक वीडियो में दो या तीन चैप्टर को ही रखने का, क्योंकि इससे ज़्यादा वीडियो लंबी भी नहीं होती है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे आगे चैप्टर थ्री से, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो आप लोग जरूर लाइक करें और शेयर करें। अगर चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।